Hello friend, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं Sitisa आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे इस चैनल में। फ्रेंड्स, मैं आज आप सबके लिए लेके आई हूँ मेथी का पराठा। Methi Paratha खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बनाने में भी बहुत इजी है। आप सबको तो मेथी बहुत ही इजी तरीके से मिल जाएगा बाज़ार में। अभी तो विंटर भी स्टार्ट हो गया, आप बहुत ही वैरायटी का पराठा बना के खा सकते हैं। चलिए देखते हैं मेथी का पराठा कैसे बनाते हैं। मेरी रेसिपी आपको कैसा लगता है आप comment में ज़रूर लिख के बताइए। मुझे पता नहीं चलता है आपको अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है। आप ज़रूर बताना मुझे comment में कि मैं कुछ और क्या-क्या रेसिपी आप सबके लिए लेके आऊँ। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो like कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हमने अभी ले लिया दो कप आटा, वन फोर्थ कप बेसन, हाफ टी स्पून हींग, हाफ टी स्पून अजवाइन, वन टीस्पून जीरा, स्वाद के अकॉर्डिंगली नमक। ये सौ ग्राम है मेथी, मेथी का पत्ता ये है, अच्छे से साफ़ करके मैंने ले लिया। एक इंच अदरक को ग्रेट करके ले लिए और थोड़ा सा तेल, ये रिफाइंड ऑयल है। अभी हम वन फोर्थ कप बेसन अभी बाउल में डाल देंगे। स्वाद के अकॉर्डिंगली नमक ऐड करेंगे। अदरक ग्रेट करके रखे थे उसको भी ऐड कर देंगे। जीरा को भी ऐड कर देंगे। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ में थोड़ा सा क्रश करके डालना, इसका एरोमा बहुत अच्छा से आएगा। अभी हींग को भी ऐड करेंगे। मेथी का पत्ता जो धो के रखे थे उसको भी ऐड कर लेंगे। अभी हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल हम दो कप आटा में अभी टू टीस्पून अभी हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड कर लिए अभी सबको अभी अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से सूखा सूखा ही मिलाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि मसाला सब और मिल जाएगा। हमने अभी अच्छे से मिला दिया। अभी थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे और अच्छे से अभी गूंथ लेंगे और एक डो बना लेंगे। आप एक साथ पानी मत डालना क्योंकि ज़्यादा पानी हो जाएगा। अभी और थोड़ा सा पानी ऐड कर रहे हैं।
अभी हमने गूंथ लिया। अभी वन टीस्पून ऑयल ऐड करके अच्छे से इसको और थोड़ा सा दो मिनट के लिए गूंथ लेंगे। हमको ज़्यादा नरम नहीं चाहिए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं चाहिए, इतना ही हमको नरम चाहिए। इसको अभी ढक के हम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम छोटा छोटा इसका पेड़ा बना देंगे। अभी हम सूखा आटा में इसको थोड़ा सा ऊपर लगा देंगे इसके ऊपर और अभी हम राउंड शेप में इसको बेलेंगे। ऊपर में जो एक्स्ट्रा आटा लगा हुआ है उसको भी निकाल देंगे। अभी हमने बेल चुका है। अभी हम एक लोहे का तवा लिए हैं, उसको थोड़ा सा मीडियम फ्लेम में हम गरम करके उसके ऊपर अभी पराठा डाल देंगे। एक साइड का थोड़ा सा हो गया, अभी हम दूसरा साइड पलट पलटा दिए हैं। थोड़ा थोड़ा बबल्स आ रहा है, हम फिर से उसको अभी पलटा के थोड़ा थोड़ा ऐसे प्रेस करेंगे। थोड़ी देर के बाद अभी हम मस्टर्ड ऑयल दे रहे हैं। आपको घी पसंद है तो घी दीजिए, नहीं तो रिफाइंड ऑयल पसंद है तो रिफाइंड ऑयल दीजिए। इसे दोनों साइड में हम ऑयल लगा के उसको थोड़ा सा सेक लेंगे प्रेस करते करते। हमेशा गैस का फ्लेम मीडियम रखिए पराठा बनाने के टाइम। हमारा एक पराठा रेडी हो गया। अभी दूसरा पराठा को बेल के हमने वैसे ही तवा के ऊपर डाल दिया। उसको भी हम थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा बबल्स आना स्टार्ट हो गया। अभी इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल दे देंगे। दूसरे साइड भी थोड़ा सा तेल दे देंगे और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। अभी पराठा रेडी हो गया। अभी हम प्लेट में निकाल के सर्व करेंगे।
बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना, बिल्कुल बाज़ार जैसा मेथी का पराठा। आप चटनी के साथ नहीं तो दही के साथ, किसी के साथ भी मेथी का पराठा सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, comment कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much. Bye bye, take care.